नमस्कार, मेरा नाम जोती कुल्सरेस्ट, कुकिंग मेरा पैशन, पिछले 20 सालों से मैं कुकिंग सिखा रही हूँ, मुझे खाना, बनाना, खिलाना बहुत पसंद रहा, आकर्षवणी और मेरे प्रोग्राम साते रहते हैं, उसके अलबा, लीडिंग पेपर्स में भी मेरे आर्टिकल्स आते रहते हैं, फूड और फ्रेग्रेंस एक्सपो में भी में अपने प्रेसेंटेशन्स देती रहती हूँ, अभी रिसेंटली मैंने हमारे लुप्त हो चुकी, घुलकन की रेसेपीस पर बहुत जादे रिसर्च किया, उसके बारे में बड़े-बड़े आर्टिकल्स लिखे हैं, और कई ल अपने प्रोग्राम सेती रहती हूँ, और आज मेरी जर्नी आप तक आ गई है, मैं सोचने हूँ कि क्यों नहीं चैनल की शुरुबात करें, तो चलिए, हिंदुस्तान आपको ले चलते हैं, एक स्वाद के ऐसे सफर पर, जहां आपको सेहत के साथ-साथ, अपनी स्वाद के अपनी हेल्थ के भी दोस्ती करते हुए, हम एक सेहत मंद खाना बनाना शुरू कर रहे हैं, जिसके साथ आप और हम दोनों स्वाद के साथ-साथ सेहत से दोस्ती कराते हैं, नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल, हेल्दी धावा में, जैसा कि आप सबको पता ह है कि जब हम कोई चीज की शुरूबात करते हैं, क्योंकि है मेरा पहला एपिसोड है, तो हम भी अपनी शुरूबात करेंगे कुछ मीठे से, आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ, हेल्दी पाइनेपल हल्वा, सबी ने सोचा होगा कि हल्वा और हल्दी, जी हां, आज मैं सब्सक्राइब करने का जाब वादा कर रहे हैं, तो हमें वैसे ही रेसिपी आपको सिखाना और देना है, जिससे कि आप स्वादिष्ट के साथ सथ सेहत मन भी रहे हैं, तो पाइनेपल हल्वा मैंने इसलिए चुनाएं, क्योंकि पाइनेपल एक ऐसी चीज है, जो कि हर शहर में 12 माई उपलब्द है, यह बहुत टेस्टी है, और ऐसा सुना और कहा और पढ़ा जाता है, कि यह बहुत हद तक हमें वेट लोस करने में हेल्प करती है, जब कभी हम वेट लोस प्रोग्राम पर या हेल्दी फूट के बार में बात कर रहे होते हैं, तो हमें मीठे से बिल हमें, पेधा काने का मन हो, तब आप इसे बहुत अच्छे से खा सकते हैं, तो शुरू करते हो, पहले बताना चाहँगों की हमें क्या क्या चीज़ है चाहिए, इस है यह बतलब सूज imagination क बहुत अच्छा कैसे बना सकते हैं, तो हमें इसमें चाहिए, पाइंपल, थोड़ी स को slices में कट लेना है और उसके बाद इसे थोड़ा सा क्रश कर लेना है ये कोई जरूरी नहीं है कि आप इसको पूरी तरह पीसे आप इसे चेंडर में क्रश कर सकते हैं क्या फिर आप इसे ग्रेट भी कर सकते हैं अभी मैंने आपको पानेपल हलू में क्या क्या सामगरी हमको पूरा 100% उसको नहीं क्रश करना है थोड़े थोड़े ग्रेंडूल साने चाहिए जब हम हल्वा खा रहे हैं तो हमें फील होने से हमें पानेपल स्टेश के साथ किस तरह से मिल रहा है हमारा रेड़ी है पानेपल आप देख सकते हैं कि हमें कितना इसको प्रेश करना है 100% crush नहीं करते हुए, थोड़े-थोड़े pieces हमें इसमें रखना है, हमारा तयार हो चुका है, next step देखते हैं कि हमें किस तरह से करना है, तो आप देखिए, रवा भून चुका है, हमें हलका golden brown चाहिए, जादा भूना हुआ भी नहीं चाहिए, और कच्छा भी नहीं होना चाहि हमारा crush क्या हुगा pineapple, फूरा pineapple इसमें डाल दीजेगा, और साथ में हमने जिस quantity में रवा लिया है, सेम एमाउंट में हमको पानी एड़ करना है इसमें, तो हमने एक कप रवा लिया था, हम एक कप पानी मिलाने जा रहे हैं इसमें, आप इसमें पानी मिला दीजे, साथ साथ इसमें से continue हिलाते रहे है, पानी मिल जाएगा तब हम इसमें शुगर एड़ करनी है, एक पूरे pineapple और एक कप रवे के साथ हमको 4 टेबल इस्पून शुगर लेनी है, 4 टेबल इस्पून शुगर डाल दी हमने, जावा पानी और शुगर हम जब अच्छे से मिलाते जाएंगे, हमारा बस दीरे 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 पानी रिड्यूस होता जाएगा, और हम आपको आपको लगेगा कि हल्वा रेडी हो चुका है, यहां हम जनरली हम हल्वा तई देखते हमारा हल्वा पूरी तर से रेडी हो गया है, उसमें पानी बिल्कुल नहीं दिखना चाहिए, इसी तरह आपको continue हिलाते हुए हल्वा को बनाना है, जब आपका हल्वा चारों तरफ से खटा छोड़ना शुरू कर देगा, और खटा होना शुरू कर देगा तो आप समझ से बारा हुआ हल्वा तयार है, आप देख सकते हैं कि हम इसे किस तरह है प्लेटिंग करना है हमें हल्वे की, हमने सारा हल्वा जितना भी हमने बनाया है, उसको एक अच्छे से बावल में निकाल देंगे, और टैंप्टिंग बनाने के लिए हम उसको थोड़ा सा डैकोर करे हुआ हैं से जाना ही, हमारा हल्वा है एक दम से तयार हैं आप इसे खाएँ बहुत बन से क्योंकि यह आपको टेस्ट के साथ साथ सेहत भी देगा और आपको वेट रॉस लोफ करने में हेल्क करेंगा यदे आपा मेरे रीज़िच हे पसंद आई है तो आप हमारे चैनल हेल Д आपको लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब चे करना ना भूलें नमस्कार अब हम मिलेंगे बहुत जली हमारी नई रेसबी के साथ